हाई गाईस वेलकम बेक टो मैं चैनल यह वीडियो लैंब डियाईव सीरीस का सेकेंड वीडियो है इस DIY को create करने के लिए मैंने old wooden button का use किया है जो मेरे पास पहले से ही था अगर आपके घर पे wooden button अवेलेबल नहीं है तो आप इसे local store जहाँ पर wooden button मिलता है वहाँ से purchase कर सकतो यह आपको 5-8 रूपिस पर फिट के सबसे मिल जाएगा और अगर मेरे तरह आपके घर में भी इस टाइप का wooden button अवेलेबल है तो पहले इसे sandpaper से rub कर लेना है देन स्क्रीन पर दिएगे measurement के सबसे कट कर लेना है अब इक कट किया वापिस इसको glue से attach करके एक cube ship form कर लेना है कर दो कर दो कर दो है क्यूब शेफ्ट क्रेट हो जाने के बाद अभी कुछ इस टाइप का छे उड़ें स्टिक को क्यूब के एक साइट पे एटाच कर लेना है इस स्टिक को मैं इसलिए एटाच कर रहा हूँ क्यूंकि इसके बीच में मैं होल्डर को फसा के लैम को हैंग करने वाला हूँ मैं हूँ कर दो बखंगा को बाहा बाहा हुआ नहा बाहा हुआ है लैंप्स में इस टाइब का बल्ब देखने में बहुत ही अच्छा लगता है अगर आप इस डेकोरेटिव बल्ब को पर्चेस करना चाते हो या फिर इसके प्राइस के बारे में जानना चाते हो तो इसका अन्बॉक्सिंग वीडियो देख लो जिसमें मैं बल्ब का लुक, क्वालिटी और प्राइस के बारे में बताया है तो आपको एक क्लियार आइडिया मिल जाएगा इस प्रोड़क्ट के बारे में ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक और एक कॉमेंट ज़रू कर देना और लैंब डियाओ इस रिस का और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चैनल पर आने वाला है तो आप अगर देखना चाते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करकर रख सकते हो थैंक्यू फॉर वोचिंग तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में